हलो दोस्तों नमस्कार में नाम रश्य मलिक हैं आज में आप सभी के साथ एक काल्कुलेशन शेर करना चाहूंगा बहुत से एड़ोटीजमेंट न्यूस्पेपर के अंदर देखता आ रहा हूं कि अगर आप एक इंवेस्टमेंट स्टार्ट करते हो 8000 रुपीज के हिसाब से तो आने वाले 15 साल या 20 साल के अंदर आपका जो कॉपस वाल्य है वो वन करोड से अबब रहेगा एक इंवेस्टमेंट प्लान चाहे वो एक यूलिक का प्लान है चाहे वो अभी के समेंपर एक मुच्वल फंज है तो आपको दिखाना चाहूंगा कि उसके अंदर कितना अम तो प्लीज वीडियो को पूरा देखना और चानल को ज़रू सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना फॉर मॉर अपडेट्स रिलेटेट्ट्व मुच्वल फंज अन यूलिक पॉलिसी तो पहले आप सभी को बताना चाहूंगा अगर आप एक इंवेस्टमेंट कर करते हुए रिटान प्रोवाइड करती है तो कभी भी यह मत सोचे कि इनीशल मोड में जो मुझे रिटान मिल रहा था वही रिटान आपको आने वाले 15 साल के अंदर या 10 साल के अंदर कंसिस्टेंटली मिलेगा तो फ्लीज वीडियो को पूरा दिखना अब मैं आप सभी को दिखाना चाहूँगा 8,000 रुपीज के अगर आप एक इन्वेस्मेंट करते हो तो उस केस में 1 करोर रुपे का वालू कैसे बनता है आने वोले 10 से 15 साल या 20 साल के अंदर लेट सुपोज अभी के समेश से यहाँ पर मैं कंसिडर करता हूँ यह आपके 15 साल 15 साल का इन्वेस्मेंट है 15 साल तक मैं प्रीमियम पे करूँगा और कंसिस्ट अमाउंट ओफ आवरेज रिटन रहेगा 14 पसंद के हिसाब से इनिशल बालन्स जो मैं भी कंसिडर कर रहा हूँ वो 8,000 रुपीज रहेगा जिसके साथ मैं इन्वेस्मेंट को स्टार्ट करूँगा और 8,000 रुपीज का ही मेरा मंतली कॉंटर्बेशन रहेगा जो मेरी इंस्टॉल्मेंट से जाएगा हर महिने के महिने फानल्स मैलन्स मेरा बनता है 49,10,830 रुपीज का और पहले साल अगर मैं इन्वेस्ट करता हूँ 96,000 रुपीज तो 1,11,600 रुपे का वाल्यू बनता है इंक्लूडिंग 96,000 रुपीज अगर इसी को कंसिडर करता हूँ 15 साल के लिए तो 49,10,830 रुपीज का वाल्यू बन जाता है मेरा अट पेसंटली तो अकॉर्णि टो इस सेनारियो मेरा जो पूरा का पूरा इन्वेस्मेंट हो रहा है 15 साल के अंदर भी तब भी मेरे को एक करोड क्या 50,000,000 रुपे का भी वाल्यू नहीं बन रहा है लेट सुपोज अभी हम कंसिडर करते हैं 20 साल का इन्वेस्मेंट प्लान जहाँ पर हम सेम सिनारियो के इसाब से कैल्कॉलेशन करेंगे तो according to 20 years आपका एक करोड 5,38,770 रुपे का वाल्यू बन जाता है एक इन्वेस्मेंट प्लान के अंदर अब मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि 20 साल के पात जो वाल्यू बनता है वो सेम रहेगा और ये जो आपको एक रिटान दिख रहा है वो कंपाउंड अनुवलाइज रिटान है इस इन्वेस्मेंट में जहां पर आप 20 साल तक पैसा पे कर रहे हो और 20 साल तक आपको जो कंसिस्टेंट आवरेज रिटान मिल रहा है वो 14% का है इस प्लान के अंदर अब मैं आपको एक सिंपल्जा क्यालकॉलेशन देना चाहूंगा अभी के इसमेंट पर 8,000 रुपीज आप इन्वेस्ट कर रहे हो एक साल का जो इन्वेस्मेंट हुआ हो 96,000 का हुआ और 20 साल का जो इन्वेस्मेंट हुआ हो 19,20,000 पे का हुआ आपकी तरफ से जो आप इन् रखिएगा नाओ मैं आपको बताना चाहूंगा कि किस तरीके से आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए कि जिसमें 19,00,000 रुपे से कम पैसा लगा कर भी आपको सेम रिटान आए तो यहाँ पर लिखके आ रहा है पौवर अफ कंपाउंडिंग आई से पुटेंशल आपको इन्वेस्टमेंगे ओपन करने पर मैं आपको दिखाऊंगा I want to invest, सेम अमाउंट डालूँगा यहाँ पर 8,000 रुपीज on a monthly mode and उसी के साथ मैं आपको recommend करूंगा जहाँ पर अभी के समय पर 20 साल इन्वेस्टमेंट कर रहे हूं वहाँ पर करो 15 साल हूं so according to 8% जो मेरा value बनता है 40,95,000 रुपीज जो बहुत कम रहेगा अगर मैं इसको consider करता हूं अभी के समय पर 14% के आधार पर तो 94,40,000 रुपे का value बन जाता है जहाँ पर पहले मैं एक investment में 19,20,000 रुपे दे रहा था और अब मैं वही investment में 8,000 रुपे पे कर रहा हूं औ और एक साल का है 96,000 उसको अगर मैं गुना करता हूं 15 से 14,40,000 रुपे पे करके same consistent amount of return बन जाता है 94,40,000 रुपे का average consistent amount of return से 14% के अधार से अगर इसी को आप 18 साल कर देते हो तो उस case में आपका value एक करोड करेक्ट बन जाता है इवन अगर 18 साल के calculation के हिसाब से भी मैं consider कर ल 12 is equal to 96 into 18 तो तब भी आपका जो value है अभी के समय पर 17,28,000 रुपे आ रहा है तो वहाँ पर क्या था कि अगर आप एक investment कर रहे हो compounding calculator वहाँ पर आपको 20 साल तक premium पे करके आपका इतना value बनता है जहाँ पर अभी के समय पर अगर आप ऐसे investment start करते हो कि according to this अगर हम एक investment कर रहे है तो हमारा compass value भी है जो कम लग रहा है और उसी के साथ हमें जो return है वो consistent मिल रहा है प्लान के अंदर आने वाले समय किसलिए तो अगर वीडियो आपको देखकर समझ आता है और knowledge मिलती है तो please वीडियो को like जरूर करेगा and channel को जरूर subscribe करेगा for more updates related to mutual funds and new policies thank you for giving your valuable time have a nice day दोस् प्लीज वीडियो को जरूर like and channel को जरूर subscribe करके जाएगा